indore के कलेक्टर प्रति मंगलवार को जनसुनवाई में लोगों की समस्याओं को सुनते हैं व उनका निराकरण करते हैं। इसी बीच एक आरटीआई कार्यकर्ता लोकेश परिहार कलेक्टर जनसुनवाई में पहुंचा और उसने बताया कि राव क्षेत्र में एएनएस अस्पताल है, जिसमें एक डिलीवरी के दौरान बच्चे की मौत हो गई थी। आरटीआई कार्यकर्ता का आरोप था कि वार्ड बॉय ने सर्जरी की थी और जांच के बाद अस्पताल को सील भी कर दिया गया था। इसी बीच मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी ने अस्पताल प्रबंधन से साठगांठ कर नए कागजात तैयार किए, जो कि एडिट कराकर फिर से अस्पताल को शुरू करने की अनुमति दे दी गई। साथ ही पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की एनओसी भी नहीं ली गई है। इसी मुद्दे को लेकर कलेक्टर जनसुनवाई में मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी की शिकायत की गई। कलेक्टर ने इस मामले में जांच का आश्वासन आरटीआई कार्यकर्ता को दिया।
मतलब आप कलेक्टर कार्यालय में आए थे, आपने शिकायत भी करी हॉस्पिटल को लेके, क्या मामला है?
राऊ में श्रमिक कॉलोनी में एक अस्पताल है, ANS hospital, जिसमें पिछले साल 8 मार्च 2023 को एक patient Lucky son wife of Rawadiya वो आए थे। उनका जब उनको एडमिट किया तो 4 घंटे तक उनको किसी प्रकार की कोई स्वास्थ्य का लाभ नहीं दिया गया, कोई डॉक्टर नहीं देखने आए। और उसके बाद उनके यहाँ हॉस्पिटल के जो वार्ड बॉय थे उन लोगों ने उसकी सर्जरी की, मतलब नॉर्मल डिलीवरी करवाने के दौरान उस बच्चे की डेथ हो गई। और उसके बाद जब महिला ने चिल्लाना शुरू किया तो उसके साथ मारपीट की, चोट, उसको चांटे मारे गए। और पूरी तरह से ये एक महिला की निजता का हनन है कि जब तक आप कोई लेडी गायनिक नहीं हो तब तक आप उसके साथ कोई ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं। इस तरह की अव्यवस्था के साथ उन्होंने ट्रीटमेंट किया। उसके बाद जांच कमेटी द्वारा उस हॉस्पिटल को सीज किया गया, लेकिन <clears throat> मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा साठगांठ कर और उस अस्पताल को बिना पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की NOC के फिर से रजिस्ट्रेशन प्रदान किया गया, जो कि रजिस्ट्रेशन भी पुराने 2 साल पहले के हैं। कुल मिलाकर एडिटिंग के द्वारा उस अस्पताल का संचालन किया जा रहा है।
तो सर आप कौन थे और आप इस तरीके की शिकायत किसकी मद में लेके आए कार्यालय में?
मैं एक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ, जनहित के लिए मैंने ये मुद्दा उठाया है। आज सारे अस्पताल में इस तरह से indore में और पूरे देश में कई इस तरह के अवैध अस्पताल चल रहे हैं जो कि आम जन की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो एक सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते मैंने ये मुद्दा उठाया है और माननीय कलेक्टर साहब को जन सुनवाई में ये शिकायत दी है कि मुख्य चिकित्सा अधिकारी के खिलाफ भी जांच कर कार्यवाही की जाए। और इसके अलावा indore में जितने भी हॉस्पिटल हैं उसके लिए एक सघन अभियान चलाकर सभी हॉस्पिटल्स की जांच की जाए कि कहां पर क्या कमियां हैं और लोगों की जान के साथ खिलवाड़ ना हो।
देवपुरानिया हॉस्पिटल का ये मामला क्या?
न्यू नानका न्यूरो एडवांस के और स्किन केयर, उसमें क्या है कि उसमें उन्होंने कोई रजिस्ट्रेशन नहीं लिया है। जब मैंने वहाँ जाकर उनसे रजिस्ट्रेशन वगैरह की बात की तो उन्होंने गोल गोल जवाब दिए। फिर मैंने प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड से इसके बारे में जानकारी मांगी तो प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का ये कहना है कि हमारे पास इस नाम से कोई हॉस्पिटल रजिस्टर्ड नहीं है। फिर मैंने उसी हॉस्पिटल के लिए CMHO से जानकारी मांगी, उनका भी ये कहना है कि हमारे पास में इससे संबंधित कोई अस्पताल का रजिस्ट्रेशन नहीं है। और उसके बाद मैंने 20/9 को 2023 को मैंने एक शिकायत लिखित में CMHO में की, लेकिन 4 महीने बीत जाने के बाद भी अभी तक उनके द्वारा इस मामले में कोई कार्रवाई नहीं की गई और वो अस्पताल अभी भी चल रहा है और लोगों की जान के साथ खिलवाड़ हो रहा है। कभी भी कोई बड़ा हादसा इसमें हो सकता है, किसी की भी जान जा सकती है, उसकी जिम्मे।
सर, एक अस्पताल की शिकायतें भी लेकर आए थे।
एक अस्पताल की शिकायत प्राप्त हुई है और उसके लिए एक जांच कमेटी बनाई गई है। उस पर ऐसी शिकायत है कि उसमें उसका जो रजिस्ट्रेशन था पहले निरस्त किया गया और बाद में कुछ फर्जी दस्तावेज लगा के नया रजिस्ट्रेशन किया गया है। इस हेतु जांच के लिए दिया गया है। अगर शिकायत पाई गई तो शिकायत सही पाई गई तो कार्रवाई होगी। इसी तरह एक कॉलेज की भी शिकायत आई है कि उनके द्वारा जब एडमिशन किया गया तो अपना पता दूसरा बताया गया, बाद में पता शिफ्ट कर लिया गया, जिससे विद्यार्थी कुछ वहाँ के परेशान हो रहे हैं। उस हेतु भी एक समिति बनाकर एक हम लोग जांच कराएंगे और अगर इस प्रकार की चीज़ पाई गई तो फिर आपराधिक प्रकरण दर्ज कराएंगे।
ठीक है।